सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। तो आज हम आपके लिए एक ज़बरदस्त वीडियो लेके आए हैं। ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा और आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक देखें और इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग और नई वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
हम ज़रा बात करेंगे कि पाकिस्तान में एक नया बिल लेके आए, आया जा रहा है और उसका नाम जो है वो है जी पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट यानी कि पीका। अब ये बिल क्या है और इससे किस तरह से लोगों को रोका जा रहा है कि आप इदारों के ऊपर यानी ना तो आप हमारी कोर्ट्स को कुछ कह सकते हैं, अदालतों को, ना आप फ़ौज के ऊपर कोई सवाल उठा सकते हैं और ना ही फ़ौज को कुछ कह सकते हैं। और इसी तरह से ये लाया गया है बिल। एक बार अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक बार पहले भी इस तरह के बिल की बात हुई थी और उसके बाद कहा गया कि जी पाँच पाँच लाख जो है जुर्माना होगा और दो साल की कैद। अब उसको थोड़ा सा बदल के फिर लाया गया है और ये कहा जा रहा है कि जी पाँच साल की कैद होगी और उसके साथ ही जुर्माना यानी फाइन भी लगेगा और कोई भी जो है वो इदारों के ऊपर बात नहीं कर सकता। यानी अब हम ये नहीं कह सकते कि जी आसिम सलीम बाजवा साहब जो है उन्होंने जो है वो अपना पापा जॉन्स पिज़्ज़ा जो बनाया, आप ये देख सकते हैं पिक्चर उनकी और किस तरह से पिज़्ज़ा लगा दिए वैसे किसी ने, तो ये वो कैसे उन्होंने बनाया है और इसके अलावा ये पैसा कहाँ से आया। हमारी फौज जो बिजनेस करती है उसके ऊपर आप बात नहीं कर सकते, कॉर्नर के प्लॉट जो लेते हैं उस पर आप कुछ नहीं बोल सकते, डीएचए के प्लॉट्स जो हैं वो ये कहाँ से बनाते चले जा रहे हैं और ये सारे बिजनेसेस में कैसे फौजी सीरियल और ये इस किस्म के बेशुमार पैम्पर तक बना रहे हैं, क्या मटर तक छीलने शुरू कर दिए। तो ये बात हम नहीं कर सकते, इनसे ये नहीं पूछा जा सकता कि जी आपने कितनी जंगें लड़ी हैं और अगर आप सारी जंगें हार गए हैं तो ये मेडल किस बात के लगा के घूम रहे हैं। और आप जो है वो सिविल गवर्नमेंट्स जो होती हैं, चाहे वो imran khan की हो या इससे पहले नवाज शरीफ की या किसी की भी, उन सिविल गवर्नमेंट्स में जो है वो कितना ज़्यादा इंटरफेरेंस रहता है फौज का। फौज की मर्जी का प्राइम मिनिस्टर आएगा, फौज की मर्जी से ही जितने सिविलियन इदारे हैं वहाँ पे फौजी ही रखे जाएंगे, किसी सिविलियन को जो है वो हेड नहीं लगाया जाता। उसकी क्या वजह है, चाहे वो आप पीटीवी ले लें, चाहे आप स्टील मिल को देख लीजिए, चाहे पीआईए को देख लीजिए, बेशुमार इदारे हैं और सब में इन लोगों ने अपनी ही धाक बिठा के रखी है, अपना ही जोर जो है वहां पे दिखा रहे हैं। इसके ऊपर बात नहीं हो सकती, अगर कोई बात करेगा तो उसको ये जुर्माना करेंगे, यानी कि ज़बरदस्ती की इज्जत करवाना और ज़बरदस्ती में अपनी आपको ये कहलवाना कि जी आप बहुत अच्छे हैं और आपकी वजह से ये मुल्क संभला हुआ है, जबकि आपकी वजह से इस मुल्क का बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। ये कहना लोग नहीं छोड़ेंगे, लोग सच्ची बात करते रहेंगे और अब आपको ये सच्ची बात सुनने की आदत डालनी पड़ेगी। हमें जी आज ज्वाइन किया है फ़खर यूसुफज़ई ने। आप सब जानते हैं फ़खर को, फ़खर का अपना एक ज़बरदस्त यूट्यूब चैनल भी है। इससे पहले कि हम फ़खर की तरफ बढ़ें और इस टॉपिक के ऊपर हम बात करें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much. आप बहुत शुक्रिया सबसे पहले फ़खर कि आज आपने ज्वाइन किया, आप यहाँ पर आए। लेकिन सबसे पहले आप हमें यही बताइए कि ये एक बार फिर ये नौटंकी हमें देखने को मिल रही है, फिर लोगों की आवाज़ को दबाया जा रहा है, फिर लोगों को डराया जा रहा है, ये सब कुछ होता हुआ आप देख रहे हैं। आप तो खुद भी खैर एक केस मेरे ख्याल है भुगत रहे हैं इस सिलसिले का, लेकिन क्या कहेंगे आप, क्या लोगों को ये रोक पाएंगे? क्या लोग अब मुख्तलिफ नहीं हो गए पहले से कि आप जितना मर्जी डराइए हम सच बोलना नहीं छोड़ेंगे?
हाँ, सबसे पहले thank you very much Arzoo for inviting and आपको कोविड था, गेट वेल सून। बात हो रही है इस वक्त मीडिया के हवाले से और पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एक्ट भी कहते हैं, prevention of electronic crime act भी कहते हैं, पीका ही है बेसिकली ये। अ, ये बना तो 2016 में था अ, पाकिस्तान पीनल कोड जो है पीसीसी, लेकिन उस वक्त जब आप कोई ऐसी बात करते थे तो आपके ऊपर आप जब ये स्टेटमेंट देते थे कि ये मेरी पर्सनल राय है, अ, जिस इदारे के लिए आप काम करते हैं या कुछ और करते हैं, तो आपको कुछ नहीं कहा जाता था। अब वो चीज़ ख़त्म कर दी है। अब इन्होंने कहा कि अगर आप कोई बात करते हैं और वो ऐसा होता है कि भाई बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आपकी सोर्सेस की खबर होती है। दुनिया के अंदर मुझे ये कोई भी मीडिया उठा के दिखा दे, दुनिया का कोई मुल्क मुझे ये बता दे, imran khan हो या इसके जितने भी दरबारी बैठे हुए हैं, सबकी मैं बात कर रहा हूँ, वो मुझे ये बता दे कि दुनिया के अंदर कोई ये श्योरिटी करेगा कि भाई हाँ जो मैं ये न्यूज़, हाँ स्टोरीज होती है उसमें बाज़ औक़ात आपको बैक फुट पे जाना पड़ता है, लेकिन वो वो मेरी और आपकी बात नहीं है। मैंने कहा दुनिया के बड़े बड़े जर्नलिस्ट वो हो जाता है ये, आप क्या करेंगे, उनको क्या फांसी पे चढ़ाएंगे? सिर्फ और सिर्फ एक इशू है आरज़ू इस वक्त, और वो क्या है, जब आपसे कुछ होता नहीं है, आप बौखलाहट का शिकार होते हैं और आप ये कहते हैं कि यार अवाम हमसे पूछ क्यों रही है, हमसे पूछे ना। वो नालायक स्टूडेंट होता है ना, जब सवाल टीचर उससे कभी कर लेता है, वैसे तो उसको बादशाह बनाया होता है, ये भी हमारे बादशाह हैं, तो जब उससे सवाल किया जाता है तो वो कभी इधर देखता है, कभी उधर देखता है, कभी छत की तरफ देखता है, कभी अपने बैग की तरफ देखता है, कभी मतलब कुछ और कर रहा होता है। अगर नहीं कर रहा होता तो वो जवाब नहीं दे रहा होता। यही सेम सिचुएशन इस वक्त इस हुकूमत और इनके इदारों के साथ है। फ़रोग नसीम साहब बेसिकली इस वक्त वो किसी पार्टी में भी नहीं है। एमक्यूएम पाकिस्तान की आप बात करें, वो कहते हैं भाई हमारा बंदा ही नहीं है ये, ठीक है, लेकिन वो आपका लॉ मिनिस्टर है। काम वो किसके लिए कर रहा है ये आपको भी पता है, वो मेरे मेरे मुझे भी पता है, और उनके लिए कर रहा है जिनके ऊपर जिनके बारे में बात करना, खिलाफ नहीं कह रहा हूं, जिनके बारे में बात करने पे पांच साल कैद और दस लाख रुपए जुर्माना। ये जुर्माना पहले पांच लाख का था। ये चीज हुई। आप अगर ये कहेंगे कि आप सारा कुछ हड़प भी कर जाएंगे और उसके बाद लोगों से कहेंगे कि अगर आपने बात की तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं, तो ये मुमकिन नहीं है। अगर मैं बार बार ये बात दोहरा रहा हूं कि नासिर ज़ैदी साहब पाकिस्तान के वन ऑफ मतलब मोस्ट सीनियर जर्नलिस्ट, वो बंदा जिसके बैक के ऊपर आज भी वो निशानात मौजूद है जो जनरल जिया ने उनको कोड़े मारे थे लाहौर में, आज भी नेशनल प्रेस क्लब में उनके लोग हाथ चूमते हैं। जनरल जिया बताएं मुझे किधर है? फैसल मस्जिद के अंदर यकीन करें कि लोग जाते हैं वहां घूमने की फिरने के लिए, लेकिन किसी को पता भी नहीं है कि यार हु वाज जनरल जिया, कौन था वो जनरल जिया जो अपने आप को खुदा समझा करता था, पाकिस्तान का गॉड समझा करता था। यही लोग आज जो ये कुछ कर रहे हैं, फरोग नसीम हो, फरोग नसीम उनका एक जिसे कहते हैं कि एक जिसे कहते हैं कि एक आ, आ, क्या मैं कहूँ, एक टूल के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि उसने लाजमी सी बात है मिनिस्ट्री है, बेसिकली उनका एक आलाकार है, मुख्तलिफ लोगों को वो रखते हैं और इस तरह के काम उनसे लेते हैं, क्योंकि खुद तो उनके पास ये इख्तियार नहीं है कि कोई लॉ बना लें। वैसे भी वो मैं कल अपने एक वीडियो में बता रहा था कि भाई आपको कानून की जरूरत क्या है, आप वैसे कौन सा कानून के तहत किसी को उठाते हैं, किसी को गायब करते हैं, किसी को जेल भेजते हैं, जिनको दो दो साल उनके जो लोग होते हैं उनसे मिलने नहीं देते आप लोग, तो पहले कौन सा कानून है कि जिसके लिए आपको पीका की जरूरत पड़ गई? लेकिन इससे अंदाजा होता है कि इस वक्त उन इनकी बुकलाहट का जो लेवल है वो कहां पे पहुंचा हुआ है। आप कहें, मैं कहूं कि पापा जान्स वाले ने ये किया, लेकिन पापा जान्स वाला क्योंकि आसमान से उतरा हुआ है तो आप उसका नाम नहीं लेंगे। पूरे मीडिया में, पाकिस्तान के पूरे मीडिया में पाबंदी लगी है इस आदमी के ऊपर कि इस आदमी का नाम नहीं लेना। वजह, मियां नवाज शरीफ की पूरी फैमिली को आप सुबह से लेकर रात तक नंगा करके छोड़ेंगे, लेकिन जिन्होंने कुछ उस तरह किया भी नहीं है, बिलावल भुट्टो को, आसिफ अली जरदारी साहब को, बाकी लोगों को आप जितना मर्जी गंदा कर लें, जर्नलिस्टों को जितना मर्जी आप गंदा कर लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। और जब आपसे पूछा जाता है कि भाई आपने गालम गलोच की थी, बुरा भला कहा था मरियम नवाज और ये फला फला को, बिलावल को, कहते ये मेरे लिए मैटर नहीं करते, इनके प्यारे दुलारे जो नंबर वन मिनिस्टर हैं, और क्यों नंबर वन हुए वो सबको पता है कि क्यों नंबर वन हुए, जिसकी वजह से मोहसिन बेग साहब अभी भी दो दिन का रिमांड आज उनको मिला हुआ। बात सिर्फ इतनी सी है, अगर आप कहते हैं कि ये नॉर्थ कोरिया बन जाए, अगर आप ये कहते हैं ये चाइना बन जाए, वहां से भी स्टोरी निकलती है, वहां से भी बात निकलती है, वहां से भी लोग भागे हैं और उन्होंने नॉर्थ कोरिया के बारे में क्या क्या नहीं बताया। और इस वक्त जो सिंजियांग में हो रहा है वो उसकी भी कहानी निकल आती है। जितना मर्जी चाइना उसको ऊपर मतलब वो लगा दे और पाबंदियां लगा दे, स्ट्रिक्टनेस कर दे, वो निकलती है। जितना मर्जी आप लॉकडाउन कर लें बलूचिस्तान के अंदर, लेकिन फिर भी वहां से स्टोरी निकलती है। मैं ये नहीं कहता कि सारी चीजें सच होंगी, लेकिन सारी चीजें झूठ भी नहीं होती। ये सारी चीजें यार आप, मैं बार बार कहता हूं कि आप अगर किसी, अगर अगर मेरे चुप कर, कराने से ये मुल्क तरक्की करता है तो मैं तो कहता हूं कि सिरे से मीडिया होना नहीं चाहिए। आपका स्टेट ओन्ड चैनल है, आपके पास पीआईडी है, आपके पास और इस तरह के दो चार और इदारे हैं, रेडियो पाकिस्तान है, मीडिया खत्म कर दें, ये सारी कहानियां खत्म कर दें। लेकिन मुल्क अगर इससे तरक्की करता है तो मुल्क के अंदर महंगाई की जो बुरी हालत है, लॉ एंड ऑर्डर की जो बुरी हालत है, बाकी चीजों की, उसके ऊपर कोई नहीं। लेकिन अगर आपने लोगों को चुप कराना है तो उसके लिए स्पेशल ऑर्डिनेंस आप जारी करते हैं। इतवार वाले दिन आप ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, इतनी आपको जल्दी है क्यों? क्योंकि भाई आपके जो प्यारे दुलारे हैं वो आसमान से उतरी हुई मखलूक है, जिसको खलाई मखलूक भी कहा जाता है, वो भाई उनके खिलाफ, क्या मैं कहता हूं उनके बारे में, मैं कहता हूं खिलाफ नहीं, उनके बारे में आपको बात करने से इतनी ज्यादा तकलीफ होती है। बाकी आप किसी का कुछ भी कर लें, आपने इकरारुल हसन को चार घंटे नंगा खड़ा किया अपनी टीम के साथ, करे ना देना उनको सजा, करे ना कोई देना उसको सजा। कोई माई का लाल मुझे बता दे पाकिस्तान के अंदर, ये imran khan बता दे कि, कि मैं दूंगा, आईबी इसके अंडर आती है, करे।
आ, नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फ़खर, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको इसलिए रोका कि एक हम क्लिप अगर आप इजाज़त दें तो imran khan साहब की भी सुन लें, और क्योंकि उन्होंने ये कहा है कि ना सिर्फ अभी बल्कि अगर किसी ने पहले पिछले सालों में भी अगर किसी ने कोई इनकी इज्जत अफजाई की होगी फ़ौज की और दूसरे इदारों की, तो उनको भी उसी तरह से जो है सज़ा मिलेगी और उसी तरह से उनको जुर, जुर्माना होगा। तो हम देखते हैं imran khan साहब क्या कह रहे हैं।
पहले तो जी फौज का जो बजट है वो एक उसकी उसका ऑडिट होनी चाहिए और वो प्रेजेंट होना चाहिए इलेक्टेड लोगों के सामने, क्योंकि जब आप इंशाल्लाह जब हमारी गवर्नमेंट आएगी तो हम सारे पाकिस्तान के अंदर अपने खर्चे कम करेंगे और आमदनी बढ़ाएंगे। जब खर्चे कम करेंगे तो जो जो भी जिसकी भी बजट में एलोकेशन है, जिसमें फौज भी है, ये सब हम मिल के अपने खर्चे कम करेंगे। और साथ साथ जो जो आपने दूसरी बात की कर्जों की, अब ये साबित हो गया है कि ये तरीका मुल्क चलाने का नहीं है कि आप कर्जे लेते रहें।
क्योंकि ये जो आप सामने देख रहे हैं तमाशा, ये जानिए, ये जो आप फिगर्स देख रहे हैं, यानी कर्जे ले, कर्जे ने तो हमें यहाँ पहुंचा दिया है। तो इसलिए
जी आ, ये थे imran khan जो कह रहे थे कि जी हम फौज से कहेंगे वो अपना बजट कम कर रहे हैं, उसके साथ हम कर्जे नहीं लेंगे, कर्जों की वजह से आज हम यहाँ तक पहुँचे हैं और उस वजह से हम ये सब कुछ भुगत रहे हैं। लेकिन बात सिर्फ यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाती। मैं आपको खान साहब की एक कही हुई यानी गोल्डन अल्फाज जो उनके हैं वो एक और सुनवाना चाहूँगी।
सवाल पूछना चाहता हूं, कौन सी हुकूमत चल सकती है जिधर कोई आदमी खड़ा होके कहे कि जजेस को भी कत्ल कर दो और कहे आर्मी चीफ के खिलाफ भी बगावत कर दो?
से सुनामी निकले और प्राइम मिनिस्टर हाउस के ऊपर पहुंच जाओ, इनको यहां से निकालो, खींचो इसको गिरबान से पकड़ के उनको नंगा करेंगे। कमी कमीने बेईमान, मारो, मार दो, जलाओ, गिराओ, सारे मुल्क में आग लगा दूंगा।
सवाल पूछना चाहता हूं, कौन सी हुकूमत चल सकती है जिधर कोई आदमी खड़ा होके कहे कि जजेस को भी कत्ल कर दो और कहे आर्मी चीफ के खिलाफ भी बगावत कर दो,
पंजाब पुलिस गौर से सुन लो, मैं अपने हाथ से तुम्हें फांसी दूंगा।
लोगों को भी सड़कों पे निकाले, सड़कें भी बंद कर दे, जिसमें एक हुकूमत का क्या कसूर है इसमें? तो कौन सी हुकूमत चल सकती है ऐसे? कौन सा मुल्क चल सकता है?
लेकिन जुमेरात को मैं लाहौर जा रहा हूं और मैं लाहौर बंद करूंगा। चार तारीख को मैं लाहौर पहुंचूंगा और लाहौर को बंद करूंगा। आठ तारीख को मैं फैसलाबाद जाऊंगा, फैसलाबाद बंद करूंगा। बारह तारीख को मैं कराची जाऊंगा, कराची बंद करूंगा। और।
जी फ़खर, ये हैं सादिक और अमीन और इनके ऐलानात आपने सुने और प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद इन्होंने क्या यू टर्न मारा वो भी आपने देखा, क्या कहेंगे?
आ, ये वाली जो आपने क्लिप्स दिखाए हैं, आ, आज मीडिया टॉक कर रहे थे यूसुफ रजा गिलानी साहब, जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, उन्होंने खुद भी बड़े अच्छे लॉयर हैं, उन्होंने कहा था कि एक तो इस चीज को मैं पर्सनली चैलेंज करूंगा कोर्ट में, पीका की बात कर रहा हूं। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो चीजें हैं ये तो भाई सबसे पहले तो ये उसमें अंदर होंगे, उसमें imran khan हो या उसके साथ जो रहने वाले लोग हैं, सबसे पहले तो इनको जाना होगा, ये जाएंगे अंदर जेलों में और उसके बाद बाकी चलो मेरे जैसे आप जैसे या बाकी जो एक्स वाई जेड जितने भी हैं हमारे यहाँ, उनकी बारी तो फिर बाद में आती है। सबसे पहले तो ये है कि क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर है। imran khan साहब का सबसे बड़ा मसला जो है उनकी फ़िरौनियत, उनका तकब्बुर और उनका सबसे बड़ा झूठ बोलना, ये उनकी एक एक तीन बड़ी बुरी आदतें हैं। और चौथे चौथे नंबर पे जो उनकी चीज़ आती है, उस उनको डसेंगे जो जिन्होंने उनको दूध पिलाया होगा, यानी जिन जिन्होंने उनको मुश्किल वक्त में सपोर्ट किया होगा। बिलीव मी कि उनको डसते हैं। ये इनकी ये चार खसलतें हैं, बड़ी खतरनाक किस्म की खसलतें imran khan साहब की। और अब लोगों को खैर पता चल भी गया है जो उस उनके इर्द गिर्द रहते हैं। आ, मैं और आप तो खैर और तरीके से हमें क्या वो आ, मतलब ज़रूरत पड़ी है या फिर उनसे मिलने या उस बाकी चीज़ों की, लेकिन ये चीज़ें imran khan साहब करते हैं, झूठे दावे, बड़ी बड़ी बातें करना, ठीक है, अपनी तरफ से ऐसे ऐसे पैंतरे फेंकना कि मतलब जिसका ना कोई सर और ना कोई पैर होता है। और एक चीज और वो करते हैं कि अगले को गाली दो, अगले को गाली दो कि उससे पहले कि वो आपसे पूछे कि भाई आपने क्या किया, आप उसे क्या गाली दे दो, वो नवाज शरीफ साहब हो या किसी और। और हाँ ये कह दो कि यार इन लोगों ने, ये जो चार पांच लोग गुजरे हैं, यही असल जिम्मेदार हैं। मैं तो अभी 2018 में आया हूं भाई, मुझसे आप लोग क्यों क्यों पूछते हो, मुझसे क्यों सवाल करते हो कि यार मैंने खराब कर दिया। हालांकि अब वो वाले लोग जो imran khan साहब को सपोर्ट करते थे, यकीन करें कुछ दिन पहले मैं कराची में था, कुछ लोगों से बात हुई, बहुत डाई हार्ट फैन रहे हैं imran khan साहब के, वो ये कह रहे कि यार अब हमें यकीन इसलिए नहीं होता कि वो मुसलसल वही मतलब टेप चल रही है, वही कैसेट चल रही है, 2016 में भी वही थी, 17 में भी वही थी, 18 में भी वही थी। कहते यार मतलब इमरान अगर नहीं बदलती तो imran khan साहब की तकरीर नहीं बदलती, बाकी सब कुछ बदल गया। पेट्रोल का रेट जो है 62 से चला गया 162 पे, बिजली का रेट जो आठ रुपए यूनिट था वो चला गया 45 रुपीस पे। इसी तरह खाने पीने की चीज अगर आपको दस रुपए में मिलती तो वो जाके आज सौ रुपए में नहीं मिलती। जितनी भी चीजों का जिक्र करें सब बदल गई, लेकिन imran khan साहब का रवैया नहीं बदला, imran khan साहब की तकरीर नहीं बदली। और फिर इस तरह की हरकतें करना कि भाई मैं तो बड़ा सक्सेसफुल आदमी हूं, कभी कहते हैं जी फलां का सर्वे जो है वो गलत है, फिर दूसरे दिन उसके दरबारी कहते हैं कि नहीं जो फलां का सर्वे तो बिल्कुल सही है, उनको कोई चीज उसमें से मिल जाती है कि शायद उनमें मतलब इनकी पार्टी की भी कोई बेहतरी है। मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से सर्वे हुआ तीन सूबों में, इंक्लूडिंग जीबी एंड कश्मीर, वो इस वक्त सबसे पॉपुलर लीडर थे। इनकी चीखें निकल गई कि यार वो बंदा लंदन में बैठा है, सुबह से लेकर रात तक और रात से लेकर सुबह तक हम टीवी चैनल पे, पाल फ्लोर ऑफ द हाउस, कहीं पर भी अगर हम हमें मौका मिलता है तो हम उसको गाली दिए बगैर नहीं रहते। लेकिन उसके बावजूद आज भी अवाम जो है वो फिर मियां नवाज शरीफ को चाहती। क्यों? उस आदमी ने डिलीवर किया और आपने सिर्फ और सिर्फ ट्रक की बत्ती के पीछे अवाम को लगाया। और जो लोग आपसे पूछते हैं, आप कहते हैं यार ये हामिद मीर कौन है, तो ये फलां सत्तूर कौन है, तो ये Arzoo kazmi कौन है, तो ये फलां कौन है, डिमका कौन है, इनको यार रगड़ा दो, ये क्या मतलब इनकी हैसियत है कि ये मेरे खिलाफ बातें करते हैं। ये एक्चुअली आपका डिक्टेटरशिप यही चीज होती है। आपने शुरू में जिक्र किया, मेरा केस 2019 में मेरे खिलाफ बना था और imran khan साहब की हुकूमत में बना।
साइबर क्राइम ने वो बेचकर और अभी अदालत में उसकी डेट जो है वो लगना शुरू हुई है। और क्यों? इस वजह से कि भाई इनके जो इदारे हैं, मैं अब यही करूंगा उनके सामने यूं कर दूं मैं पहले, क्योंकि भाई वो ऐसे हैं कि मतलब जिस तरीके से हम कोई मतलब रिलीजियसली जिस चीजों को हम फॉलो करते हैं किसी मजहब को, तो हम करते हैं ना उनके सामने हाथ जोड़कर यूं करते हैं सारा, कोई भी मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, यहूदी हो, जो भी हो, तो हम करते हैं। तो अब तो मैं यूं करूंगा क्योंकि भाई उससे उनकी बड़ी दिल आजारी हुई है। उन दो लोगों के बारे में मैंने बात की थी उस ट्वीट में, जिस के बारे में अभी ये कहते हैं कि यार वो सजा जो दो साल थी ना वो कम है, उसको पांच साल कर दो, और जो जुर्माना था, फाइन था, that was five lakh, now that will be one million. तो वो उन उनको मुझे ये बता दें कि यार मेरे तो कोई मिलियंस के हिसाब से तो मेरे फॉलोअर्स भी नहीं है, फिर भी उनको ये तकलीफ होती है कि यार जहां जहां से भी हो सकते हैं आप मुंह लोगों के बंद। अगर मैं कहता हूं बजाय इसके कि imran khan साहब या उनके जो इर्द गिर्द रहने वाले लोग हैं वो इस पे काम करते हैं कि यार लोगों के मुंह बंद कर दो, अगर सिर्फ और सिर्फ imran khan साहब अपना मुंह बंद कर लें तो मैं कहता हूं ये जो आधे मसाइल है ना तो ये ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट हो जाए। ये चलो आधे रह जाएंगे, उसके लिए फिर थोड़ा सा काम करना पड़ता है जो imran khan and Niazi and group को नहीं आता, नालायकी है। मैं मतलब उसके मैं और अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता आपके इस प्लेटफॉर्म से, और भी बहुत सारी चीजें, यकीन करें कि दिल तो बड़ा कुछ करता है, लेकिन मुसीबत ये होती है कि हम उस लेवल तक शायद गिर नहीं सकते जिस लेवल तक उनके लोग गिरते हैं। मैं उनकी मिनिस्टर्स की बात करूं, बाकी ये जो ये जो लुच्चे लुफंगे जिसको कहा जाता है ना, ये इधर उधर के बेचारे किराए वाले, इनकी मैं बात नहीं कर रहा, ये तो किसी खाते में बेचारे नहीं आते, इनका तो एक ही काम है, जूता लो, कभी चाट लो, कभी पॉलिश कर लो, कभी क्या कर लो, इनका तो ये बेचारों का धंधा है, कल को किसी और का पाँव पकड़ लेंगे, वो ढूंढ रहे होते हैं, क्योंकि उनका काम यही है ना, उनका काम ये तोड़े ही है कि यार मतलब कोई हाँ कोई ऐसा काम करो जो आ, मैंने जिस तरीके से बताया कि नासिर नासिर जैदी साहब की तरह लोग आपके हाथ चूमे, वो वाले काम तो उनसे होने नहीं है ना, वो कर सकते हैं ना, उनकी इतनी आ, मतलब उनका ना कैलिबर है। लेकिन जो बाकी चीजें हैं वो खान साहब ने कहा कि यार ऐसा कर लो कि मीडिया को कभी गरीदा फारूकी का शो बंद कर लो, कभी किसी और का बंद कर लो, कभी किसी, यार अगर इस तरह मुल्क तरक्की करता ना तो मैं तो कहता हूं कल का क्या, आज अगर आपने कल बंद करना है तो आज ही सारा शट डाउन कर दो, मुकम्मल ब्लैकआउट कर दो, खत्म कर दो, नहीं चाहिए हमें मीडिया। लेकिन ये शर्त हो कि पाकिस्तान इससे आगे जाएगा, पाकिस्तान इससे आगे नहीं जाएगा। इंटरनेशनली पाकिस्तान की जो सुबकी हो रही है इस चीजों से, और आप कहानियां सुनाते हैं हिंदुस्तान के लिए, आपके पास कुछ और आ, वो तरीकाकार होता है उनके ऊपर बात करने का, लेकिन पाकिस्तानियों के बारे में आप कुछ भी उनको टाइटन करते रहें, उनके स्क्रूज टाइट करते रहें, यहां पे फिर आपको ये नहीं लगता कि यार वहां तो आप मोदी जी को गाली दे देंगे, यहां हम आपको गाली दे दें। ये मसले मसाइल हैं, लेकिन ये होने होने वाली चीजें नहीं है। कोशिश इन्होंने बड़ी की है कि ये आगे ले जाकर और आपको, मुझे और हम जैसे और बहुत सारे लोगों को डरा धमका कर चुप करा दे, लेकिन मेरे ख्याल ये मुमकिन नहीं।
नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फ़खर, लेकिन फिर भी मैंने तो सोच लिया है, फैसला कर लिया है कि जी मैं आइंदा ये नहीं कहूँगी कि आसिम सलीम बाजवा चोर है। आसिम सलीम बाजवा ने पापा जॉन्स पिज़्ज़ा जो है उसके पैसों का नहीं बताया कि वो कहाँ से आए हैं, सी पैक में से चोरी की है इसने। इसके अलावा सिविलियन इदारों में हमारे जो है रिटायर्ड फौजी बैठ जाते हैं जाके, जो लाखों की तनख्वाहें लेते हैं। स्टील मिल जैसा इदारा जो कि बरसों से बंद पड़ा है, वहां पे भी एक जनरल जो है वो हेड बना बैठा है और लाखों की तनख्वाहें ले रहा है। मैं तो ऐसा कभी भी नहीं कहूंगी कि ये लोग खाली बैठे रहते हैं, अपने बिजनेसेस चला रहे हैं और मुल्क की हिफाजत करना या बॉर्डर पे काम करने के लिए इनके पास वक्त नहीं है। और ये लोग सारी जंगें हार गए हैं, कोई एक जंग भी इन्होंने नहीं जीती है और सिर्फ ये डीएचए के प्लॉट ले रहे हैं या बाहर जो है अशफाक परवेज़ कियानी हो चाहे परवेज़ मुशर्रफ हो, जितने हमारे आर्मी चीफ रहे हैं वो जैसे ही इधर से हटते हैं वो दौड़ लगाते हैं और सीधा किसी और कंट्री में जाके रुकते हैं और वहीं पे इनकी प्रॉपर्टी, बच्चे और सब कुछ होता है। मैं तो ऐसा कहने वाली हूँ नहीं, इसलिए कि मुझे तो बहुत डर लगता है इन लोगों से। और मैं तो अब जैसे मेरा गला थोड़ा सा खराब है अभी कोविड की वजह से, जैसे जैसे सही होगा मैं तो पाकिस्तान फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाने वाली हूँ। तो इसलिए मैं तो बहुत डर के सहम के बैठी हूँ। और बाकी तो आप जानते ही हैं कि ये कश्मीर के नाम पे ये पूरे मुल्क को खा गए हैं, लेकिन पेट इनका अभी भी नहीं भरा है। और अभी भी ये चाहते हैं कि कश्मीर का इशू चलता रहे ताकि इनके खजाने भरते रहें और ये कश्मीर के नाम पे फंड्स लेते रहें और ये खामखाई लोगों को यहाँ से जिहादी तैयार करा करा के, आप खुद जानते हैं परवेज मुशर्रफ की स्टेटमेंट मौजूद है, हर किसी की मौजूद है। खुद ब खुद ये अपने ही आ, कहना चाहिए पाँव पे कुल्हाड़ा मारते हैं और मुल्क को सुकून से नहीं रहने देते। आज अगर हम एफ ए टी एफ में फंसे हुए तो इन्हीं जैसे लोगों की वजह से फंसे हुए। अब ये जिस वक्त कोई उठने लगता है और इन, इनको आंखों में आंखें डाल के बात करने लगता है, चाहे वो जर्नलिस्ट हो चाहे वो पॉलिटिशियन हो, ये उसका वही हाल करते हैं जो इन्होंने नवाज शरीफ का किया। जिस वक्त नवाज शरीफ साहब ने हिम्मत की कि चलो जो बातें वो इस वक्त कर रहे हैं वही बातें अगर वो हुकूमत में रह के करते तो शायद ज्यादा असर होता, लेकिन यही बातें अगर आपको याद हो तो imran khan किया करते थे जब वो गवर्नमेंट में नहीं आए थे। हर किस्म की स्टेटमेंट imran khan की मौजूद है और एक दो नहीं, कोई छब्बीस या अट्ठाईस स्टेटमेंट्स imran khan की मौजूद हैं कि अगर उन्हीं को देख लिया जाए तो मेरा ख्याल है सारे जुर्माने और हर किस्म की सजा जो है सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर को ही लग जाए। लेकिन यहाँ पे यही है कि जूता पॉलिश करने वाले आगे रहते हैं, जूता चाटने वाले आगे रहते हैं और अब उसमें से निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। अभी बाजवा साहब भी परेशान होंगे कि जी मेरी जो है वो एक्सटेंशन फंसी हुई है, अब देखते हैं कि उनकी एक्सटेंशन होती है या नहीं होती है। लेकिन हाँ, ये जरूर लास्ट में जाते जाते एक चीज और पूछना चाहूंगी फ़खर के थोड़ी देर पहले टीवी पे ये भी आ रहा था कि जी हम ट्रेड शुरू करना चाह रहे हैं Bharat के साथ, टर्म्स ठीक करना चाह रहे हैं। मतलब इनकी अजीब मंतक होती है, कभी ये कहते हैं हमने टर्म्स ठीक करने, कभी कहते हैं नहीं कश्मीर के हल तक तो कुछ करना ही नहीं। कश्मीर से तो इनके चूल्हे जल रहे हैं, कश्मीर से तो इनकी रोटियां पक रही हैं, कश्मीर से तो इनकी प्रॉपर्टियां बन रही हैं, तो ये वो प्रॉपर्टीज छोड़कर कश्मीर हल क्यों करने लगे भला?
जी बिल्कुल, रज़ाक दाऊद साहब जो हमारे ट्रेड एंड कॉमर्स के मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने ये एक स्टेटमेंट दिया है कि हमें कर लेना चाहिए, लेकिन उसके लिए कर लेना चाहिए और करने में बड़ा फ़र्क होता है। और वो ये है इसलिए कि जब तक बाकी आपकी आपको पता है कि जब तक वहाँ से इजाज़त पिंडी से नहीं होती तो फिर आप कोई चीज़ ऐसी नहीं कर सकते। उसके लिए मस्ट है कि सबसे पहले वो लोग कहें कि हाँ यार ठीक है, हमें मतलब कोई इतना मसला नहीं है, तो आप कर सकते हैं। और ये आरज़ू मसला ये कि ये एक ऐसी ज़रूरत है कि ये करनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो साल बाद, छः महीने बाद या दो साल बाद, ये चीज़ करनी पड़ेगी। बाकी रही बात कश्मीर की, तो कश्मीर यकीन करें कि मतलब एक अजीब किस्म का मतलब तमाशा बना हुआ है कि यार आ, मतलब ये कहते हैं हमने लेना है, वो कहते हैं हमने देना नहीं है। मतलब एक एक, एक जिसे कहते हैं ना कि एक अजीब किस्म की चीज बनी हुई है, यार बैठ जाओ भाई इसके ऊपर और खत्म कर लो इसको, जिधर भी जाता है खत्म कर लो। लेकिन वही वाली बात है कि फिर अगर खत्म हो गया तो बहुत सारे लोगों का कारोबार, सबकी मैं बात नहीं करता, सब लोग वहां पर भी मतलब उस इदारे के अंदर भी बेहतर लोग भी हैं, लेकिन शायद उनके पास वो पावर्स नहीं है, और जो दूसरे पावर वाले हैं तो वो फिर इस तरह की चीज़ें और वो करते रहते हैं। मुसीबत यह है कि फिर उनको जब लगता है कि यार अगर ये चीज़, ये मुद्दा ख़त्म हो गया तो फिर हम क्या बताएंगे भाई, हम कहेंगे कि यार, क्योंकि हमारी सारी चीज़ें, हमारी सारी पॉलिसी जो है उसके इर्द गिर्द घूमती है। हमारी फॉरेन पॉलिसी हो, हमारे डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें हो, हमारी एक्स वाई जेड जो भी हम बात करते हैं। अच्छा, इवन हम ट्रेड की बात करते हैं, डिस्प्यूट भाई हमारा है, डिस्प्यूट चाइना और हिंदुस्तान का भी है। तो जब उनके आपस में more than hundred billion US dollar का बिजनेस होता है तो यार डिस्प्यूट हमारा भी है, डिस्प्यूट उनका भी है, हम क्यों नहीं करते? सऊदी अरेबिया ने इतना सारा कारोबार अब शुरू कर लिया, यूएई शायद बिलियन ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट जाके India में तो कर रहा था, अब कश्मीर में कर रहा है। तो मतलब ये है कि वो जो चीज थी वो यार वीक हुई है, सच्ची बात है ये। मतलब इसमें मैं कोई मैं कहता हूं एज ए पाकिस्तानी मुझे या आपको या किसी और को हमें बुरा लगता हो या अच्छा लगता हो, लेकिन ये चीज हुई है कि वो जो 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 एक मजबूती थी कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी थी, और यकीन करें कि काफी एक टफ टाइम भी दिया इन्होंने हिंदुस्तान को, ऐसा नहीं कि नहीं दिया, लेकिन अब वो चीज खत्म हो चुकी है।
काफ़ी हद तक वीक हो गई है। आपसे अरब जो कंट्रीज़ थे जो आपके साथ खड़े होते थे उस इशू के ऊपर, उन्होंने बिल्कुल साइड चेंज कर ली। वो कहते हैं नहीं यहाँ हमारा ये मसला वही नहीं है, ये आपका हो सकता है, आपका हो सकता है या हिंदुस्तान का हो सकता है, हमारा ये मसला नहीं। हमारा काम है कि हम ट्रेड करें, हम अपने मुल्क के लिए जो रिसोर्सेज है उसको बढ़ाएं, कारोबार करें, हम इस चीज़ के ऊपर बिलीव रखते हैं। और वो सऊदी अरेबिया जब कह देता है तो इसका मतलब है जितने भी बाकी अरब मुल्क है वो सब का तकरीबन वही पॉइंट ऑफ व्यू फिर होता है, क्योंकि लीड वही करता है। हम ओआईसी की बात कर लें या फिर हम बाकी किसी फोरम की बात कर लें। अच्छा, जब हम आज आ जाते हैं यूनाइटेड नेशन पे, यूनाइटेड नेशन में भी हमने वो जो साख थी वो हमने खोई हुई है। यकीन करें कि इस हुकूमत में तो बहुत ज्यादा हम बैकफुट पे चले गए। पहले भी हमारे चले किसी के साथ थोड़ा बहुत होता था, कुछ हमारे सपोर्टर मौजूद होते थे, अब वो जो थोड़ी बहुत भी सपोर्ट थी वो भी हमारी खत्म हो चुकी है। और एक एक मतलब जिसे कहते हैं अलार्मिंग सिचुएशन है। ये अलग बात है कि ये imran khan साहब कहते हैं जी हमने तो ये कर दिया तो हमने वो कर दिया, तो शाह महमूद कुरैशी साहब भी बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड चीजें और हैं। अभी जिस तरीके से आर्मी चीफ ने सऊदी अरेबिया का दौरा किया आ, आ, India का न्यू दिल्ली में, आ, और जनरल नरवाने साहब से और बाकी लोगों से उनकी मुलाकातें हुई, तो क्या पाकिस्तान या पाकिस्तान के जो यहाँ पे हुकूमत की मैं बात करूं, उनको क्या ये बात अच्छी लगती है? नहीं अच्छी लगती, लेकिन इनका वहां पे अब हाथ नहीं पहुंच रहा। पहले ये होता था कि इनका डायरेक्ट सिस्टम होता था, जब ये कहते थे भाई किसी को मतलब कोई सोच सकता था कि यार मोदी जी जो वहां पे जाके और उनको सिविल अवार्ड इतना बड़ा एमबीएस के हाथों या उनके जो जो दूसरे लोग हैं उनके बादशाह के हाथों मिलेगा, कोई सोच सकता था? बिल्कुल भी नहीं। आज से दस साल पहले ये बिल्कुल नहीं सोचा जा सकता था, लेकिन उन लोगों ने काम किया उसके ऊपर और आज वो कहीं और खड़े हैं और हम दूर से जाकर और हम आंखें मतलब पाड़ के सिर्फ उनको देख रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे। तो आ, हमने वर्कआउट नहीं किया, हमने टाइम वेस्ट किया, इसलिए हम पीछे रह गए, वो लोग आगे निकल गए। और ये कश्मीर वाला जो मुद्दा है, आ, पता नहीं मुझे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यार ये बहुत लंबा अरसे तक हम खींच सकेंगे और बहुत लंबे अरसे तक हम इसको जिंदा रख सकेंगे, क्योंकि जिंदा रखने के लिए आपके पास रिसोर्सेज और आपके इर्द गिर्द जो दुनिया है उनका खड़ा होना आपके साथ होना जरूरी है। वो अब वो चीज कमजोर हुई है, जिसकी वजह से अब ऐसा लग रहा है कि वो कश्मीर वाला मुद्दा जो जिसके ऊपर हम करते थे बात हर फोरम के ऊपर और लोग हमें सुनते भी थे, अब हमें उस तरीके से सुनवाई नहीं हो रही।
नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और मेरे ख्याल से अब हमें ये कश्मीर कश्मीर करना बंद करके और सिर्फ इकोनॉमी के ऊपर ही तवज्जो देनी चाहिए ताकि पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी बेहतर कर सके और बाकी दुनिया के आगे इस तरह से कटोरे लेके जो खान साहब की अक्सर पिक्चर भी लोग बना देते हैं कि घूम रहे हैं, वो सूरत हाल ना हो, इसलिए कि आपकी इकोनॉमी बेहतर होगी तो आप किसी पोजीशन में होंगे कि आप किसी के लिए बात कर सकें, चाहे आप किसी का साथ दे रहे हो या कुछ भी, लेकिन उसके लिए सबसे पहले अपने आप की इकोनॉमी जो है वो बेहतर करना बहुत सख्त ज़रूरी है। तो मेरे ख्याल है पाकिस्तान को ये जो एक चूरन सालों से पाकिस्तान बेचता चला आ रहा है कश्मीर का, वो अब बंद कर देना चाहिए और इसी में बेहतरी है ताकि हम अपनी इकोनॉमी के ऊपर तवज्जो दे सकें। हमारे यहाँ जो लोग पहले से मौजूद हैं उनकी हेल्थ के ऊपर, उन, उनके एजुकेशन के ऊपर काम किया जा सके, उनकी इकोनॉमी पे काम किया जा सके। यहाँ पे अब बजाय इसके कि एक एक ऐसा इशू सालों से लेके चलते चले जा रहे हैं जिसकी वजह से हमारे टर्म्स भी नेबरिंग कंट्री के साथ अच्छे नहीं है, लेकिन ना सिर्फ Bharat के साथ, अब तो जैसे आपने खुद भी कहा कि बाकी के जो कंट्रीज हैं वो भी हमें कोई ख़ास लिफ्ट नहीं करा रही इसके ऊपर। तो अब कम अज़ कम अब तो नो जो है पाकिस्तान को होश के नाखून ले लेने चाहिए। बहुत शुक्रिया फ़खर कि आपने आज ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। आपसे फिर जल्दी मुलाकात होगी। और हम हमें जो लोग देख रहे हैं जाते जाते आप सबका भी बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला और हमारी वीडियो को देखा। लेकिन जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमसे जुड़ें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग और नई वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो आपको कैसी लगी अपने विचार कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और अगली वीडियो तक आप अपना ख्याल रखिए। जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat.